Hi beautiful angels, welcome to the divine family. Radhe Radhe, जय श्री कृष्णा। I hope आप लोग अच्छे होंगे, खुश होंगे और स्वस्थ होंगे। मेरा नाम है रेनू और मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए एक नई रीडिंग जो कॉम्बिनेशन होगी ऑरेकल का और सैंड का। इससे पहले कि हम लोग रीडिंग स्टार्ट करें, मैं अनाउंस करना चाहती हूँ मेरी अपकमिंग न्यू वर्कशॉप जो स्टार्ट हो रही है तेईस जुलाई से, और ये वर्कशॉप इक्यावन डेज़ की वर्कशॉप होगी जिसमें हम लोग डेली एक्टिविटीज़ करेंगे, अपनी शेडो सेल्फ को समझेंगे, काफ़ी सारी सेल्फ रियलाइजेशंस होंगी और काफ़ी सारी uh, हम लोगों को अपने बारे में अपने बारे में जानने का मौका मिलेगा, ताकि हम लोग जिस पार्ट में हीलिंग की ज़रूरत है, जिस शेडो सेल्फ के ऊपर काम करने की ज़रूरत है, उसके ऊपर काम कर सकें, हील कर सकें और ब्लॉकेजेस को रिमूव कर सकें और आगे बढ़ सकें। एक वर्कशॉप के साथ में इसमें बोनस मिल रहा है आपको एक और workshop magical gratitude, twenty eight days की ये वर्कशॉप है। आप वो वर्कशॉप फ्री ज्वाइन कर सकते हो जब आप इस वर्कशॉप को ज्वाइन करोगे जिसका नाम है शेडो वर्क वर्कशॉप। मैं कमेंट सेक्शन में सॉरी डिटेल्स नहीं दे सकती हूँ, तो अगर आपको डिटेल्स जानना है और इन्फॉर्मेशन चाहिए इस वर्कशॉप के बारे में तो आप मुझे या मेरी टीम को कांटेक्ट कर सकते हो। ये नंबर्स सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो प्लीज़ कांटेक्ट कीजिए। अदरवाइज़ मैंने आपको डेट बता दी है और इक्यावन डेज़ की ये वर्कशॉप होने वाली है। बाकी आप डिटेल्स के लिए आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। ये रीडिंग होने वाली है नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स की। नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स आपके कैसे होने वाले हैं आ, वो देखेंगे। अगेन जनरल कलेक्टिव रीडिंग है। सॉरी आज मैंने वैसे आ, किसी रीज़न से मुझे वीडियो वो करनी पड़ी। आ, मैंने कार्ड वैसे <laughs> कैमरा ऑन करके ही निकाले थे, लेकिन वो गड़बड़ हो गई उस वीडियो में, तो आ, तो मैं निकाले हुए कार्ड्स को दोबारा नहीं डाल सकती थी। तो नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स के लिए एनर्जी देख लेते हैं यहाँ पर। तो सबसे पहले तो दो लोग यहाँ पे इकट्ठा हो रहे हैं। ये आपके ट्विन हो सकते हैं, सोलमेट हो सकते हैं, फैमिली मेम्बर हो सकता है, कोई गेस्ट आ सकते हैं जो कनेक्ट कर रहे हैं, इंटरेक्ट हो रहे हैं। और साथ में मुझे लग रहा है कि सोल्स, जो सोलमेट्स वाली ज़्यादा मुझे यहाँ पे एनर्जी लग रही है, कनेक्ट करना, इंटरेक्ट करना, कोई फिर से यूनियन और रीयूनियन के लिए आ रहा है यहाँ पर मुझे। और साथ में कनेक्शन, फन एनर्जी, ये फन एनर्जी आपके बच्चों की भी हो सकती है कि बच्चे कनेक्ट हो रहे हैं, इंटरेक्ट हो रहे हैं आपके साथ और अच्छा क्वालिटी समय गुजारने वाले हो आप नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में।
सोल लेवल का मुझे ज़्यादा कनेक्शन लग रहा है इस कलर की, बट बट ये बहुत फन एनर्जी है। नेक्स्ट है यहाँ पे पॉइजन एप्पल। अगर किसी भी तरह से आप लो वाइब्रेशन में जाते हो तो आपको पता है कि किस तरह से वर्क करना है। आपने अपने ऊपर बहुत सारा स्पिरिचुअल वर्क किया है तो आपको बहुत अच्छे से अब पता है कि किस तरह से इस विंडो के थ्रू आप बाहर निकल सकते हो, यानी कि किस तरह से अगर आप नेगेटिविटी में चले जाते हो या नेगेटिव जोन में चले जाते हो कि किस तरह से आप अपनी सिचुएशन में आपको किस तरह से दोबारा से पीस से क्रिएट करना है, किस तरह से आपको लो वाइब्रेशन से दूर होना है, कोड्स को कट करना है, तो ये ऑलरेडी आपको पता है। नेक्स्ट है यहाँ पर ऑनर। यहाँ पर एक तो प्रोटेक्शन की आपको ज़रूरत पड़ेगी, आपको प्रोटेक्शन की ज़रूरत है यहाँ पे, क्योंकि टॉक्सिसिटी है, क्योंकि ये अगर आपकी इंटरनल या अगर एक्सटर्नल है तो डेफिनेटली आपको, एक्सटर्नल किसी और की है तो आपको डेफिनेटली प्रोटेक्शन लेने की ज़रूरत है। आर्केंजल माइकल के साथ जुड़िए, उनके साथ काम कीजिए, उनको याद कीजिए, वो डेफिनेटली आपको हेल्प करेंगे। सॉरी, यहाँ पे कोई मुझे लगता है कि आपको अप्रिशिएट भी कर रहा है, आपकी एनर्जी, आपकी ग्रोथ, आपकी ट्रांसफॉर्मेशन के लिए ऑनर है। यहाँ पे किसी तरह की अप्रिशिएशन आपको ज़रूर मिल रही है, चाहे वो आपके वर्क प्लेस पर हो, फैमिली मेम्बर कोई अप्रिशिएट कर रहा है, बट डेफिनेटली अप्रिशिएशन है यहाँ पर आपके काम की या आपकी एज ए पर्सन। यहाँ पर चिल्ड्रन है तो चिल्ड्रन से आप कनेक्ट हो रहे हो, बच्चों के साथ समय बिता रहे हो, आपकी बच्चों जैसी एनर्जी, फन एनर्जी में हो आप, और साथ में ये आपकी मस्कुलाइन फेमिनाइन भी हो सकती है कि बैलेंस में आ रही है, या आप अगर मस्कुलाइन या फेमिनाइन का किसी का वेट कर रहे थे तो वो आपकी तरफ आ रहा है या आ रही है, क्योंकि हम लोगों ने बिगिनिंग में ही ये बात की है कि ये कोई भी पर्सन हो सकता है जो आपकी लाइफ में वापस आ सकता है। यूनियन रीयूनियन की एनर्जी है यहाँ पर। अवेयरनेस, यहाँ पर मुझे लगता है कि कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है जो आपकी तरफ आ रही है, ये स्पिरिचुअली इंट्यूटिवली आपकी तरफ आ, आपको ध्यान देने की ज़रूरत है। ये कोई और इन्फॉर्मेशन लेके आ रहा है आपकी तरफ, कोई और न्यूज़ लेके आ रहा है, ये कुछ भी हो सकता है, आपको ध्यान देने की ज़रूरत है यहाँ पर। ये कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन भी हो सकती है जो आपके डिवाइन, आपके आ, आपका पार्टनर या आपके गाइड्स आपकी इंट्यूटिवली आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं, जिसको आपको ध्यान सुनने की ज़रूरत है, ध्यान देने की ज़रूरत है, साइलेंस में रहने की ज़रूरत है, ताकि आप इस इन्फॉर्मेशन के साथ काम कर सकें, सुन सकें और काम कर सकें। साथ में मुझे यहाँ पे किसी तरह की फ्रीडम भी लग रही है, तो ये फ्रीडम किसी तरह के स्ट्रेस से हो सकती है और साथ में इस टॉक्सिसिटी से भी हो सकती है, इंटरनल या एक्सटर्नल अगर आप लो वाइब्रेशन में चले गए, लेकिन आप ज़्यादा ठहरोगे नहीं इस इस एनर्जी में, आप डेफिनेटली अपने आप को फ्री कर लोगे, पीस के साथ कनेक्ट कर लोगे।
आउल मुझे रात को जागने, किसी को रात को भी किसी भी तरह के सपनों में कोई इन्फॉर्मेशन आ रही है, ये भी मुझे लग रहा है। और आपको स्लीपिंग पैटर्न्स भी चेंज करने की ज़रूरत है, उनके साथ भी काम करने की ज़रूरत है, या वो चेंज हो रहे हैं, आप टाइम पर सो रहे हो, उठ रहे हो, तो ये स्लीपिंग पैटर्न भी किसी के यहाँ पर डेफिनेटली चेंज हो रहे हैं। तो ये थी नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स की ओवरऑल एनर्जी। अब हम लोग सैंड रीडिंग से देखेंगे और क्या मैसेजेस आते हैं। अब स्टार्ट करते हैं सैंड रीडिंग, जिससे और इन्फॉर्मेशन जो भी हम लोगों को मिलती है नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स के लिए और क्या गाइडेंस होने वाली है वो देखेंगे हम लोग यहाँ पर। अचानक से अनएक्सपेक्टेडली क्या हो सकता है वो भी हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं। आप बहुत सुंदर लगने वाले हो और बहुत सुंदर लग भी रहे हो। यहाँ पर किसी को सेल्फ लव से कनेक्ट होने की ज़रूरत है। ये पिंक कलर सेल्फ लव से कनेक्ट होइए, सेल्फ केयर से, जहाँ पर भी आपको ज़रूरत है अच्छे से खाने की, अच्छे से पीने की, अच्छे से सोने की, जहाँ पर भी सेल्फ केयर की ज़रूरत है वहाँ पे प्लीज़ अपना ध्यान रखिए। नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स के लिए भी आपको ज़्यादा ध्यान रखना है। अगर आप थोड़ी सी केयरलेसनेस में हो तो आपको ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि आ, हो सकता है कि आपकी हेल्थ, अगर आप you know सिर्फ काम ही कर रहे हैं तो हेल्थ भी ख़राब हो सकती है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है कि सेल्फ केयर भी उतनी ही इम्पॉर्टेंट है। कुछ ऐसा यहाँ पे शॉकिंग है, मैं बोल नहीं रही थी लेकिन मुझे पहले भी मैसेज मिला जब मैंने बोला कि अचानक से कुछ हो सकता है। यहाँ पे कुछ शॉकिंग, कुछ इस तरह का न्यूज़, कोई इस तरह की आपको आ, कोई मैसेज मिल रहा है जो शॉकिंग हो सकता है आपके लिए। ज़रूरी ये कोई पर्सन भी आपको आ, कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी दे सकता है, किसी पर्सन के थ्रू आपको कोई इन्फॉर्मेशन, कोई न्यूज़ मिल रही है, या फिर आपको आ, ये कोई टीवी देख रहे हो आप, सीरियल देख रहे हो, वेब सीरीज़ देख रहे हो, वहाँ पर आपको कुछ इस तरह से आपके गाइड्स कुछ इस तरह की मैसेज दे सकते हैं, आप थोड़ा सा चौंका जाओगे, अरे <laughs> कोई स्टोरी ऐसी हो सकती है, कोई न्यूज़ ऐसी हो सकती है जो जिससे आप कनेक्ट कर दें, जिससे आप कनेक्ट कर लें और आपको हैरानी हो उसको सुनने के बाद, देखने के बाद। कुछ ऐसा हो सकता है। आ, या आपके कोई वीडियो भी हो सकती है कि आप कोई वीडियो वॉच कर रहे हो, अचानक से कोई वीडियो आपके सामने आई और आप उसको सुन के, हो सकता है वो किसी की वीडियो आप पहली बार ही देख रहे हो, पहली बार ही आपको अचानक से वो आपके सामने आ गई, अचानक से आपने कुछ सुना और आप शॉक रह गए, दंग रह गए कि किस तरह से स्पिरिट गाइड्स ने वो वीडियो आप तक पहुंचाई, आपके सामने लेकर आए और वो न्यूज़ आप तक पहुंचाई गई है। तो कहीं ना कहीं यूनिवर्स का खेल आपको <laughs> देखने को मिल सकता है और ये आपके लिए कहीं ना कहीं शॉकिंग भी हो सकता है आपके लिए कि किस तरह से ये यूनिवर्स काम करता है, किस तरह से स्पिरिट गाइड्स आप तक वो इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं। सेम ही चीज़ है जैसे आप अचानक से किसी नए टैरो रीडर की रीडिंग पे पहुंच जाते हो या इस सैंड रीडिंग पर आए हो या मेरे चैनल पर आए हो, ये सेम थिंग ही है कि अचानक से आ, हैरान हो जाना, आ, कुछ इस तरह की इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ सकती है। एक्सक्यूज़ मी, किसी तरह की आपकी सिचुएशन में कोई चेंज आ रही है या आप चेंज लेके आ रहे हो, तो आ, किसी तरह की पॉजिटिव चेंज है यहाँ पर। आ, वो किसी पर्सनल अपनी लाइफ से रिलेटेड हो सकती है, आपके रिश्तों से रिलेटेड, आपके फाइनेंसेस, आपके वर्क प्लेस से रिलेटेड हो सकती है कि कोई सिचुएशन में आप चेंज लेके आ रहे हो और कईयों की ये चेंज अपने आप आ रही है। तो जैसे अचानक से ग्रोथ देखने को मिली आप अपने काम में, या अचानक से आपने कोई ऐसी पॉजिटिव चेंज की जो आप बहुत देर से सोच रहे थे और वो अब अचानक से आपने उसको चेंज को लेकर आए जो जो बहुत देर से प्लान कर रहे थे। तो कुछ इस तरह के भी यहाँ पर एनर्जी है, कोई चेंज है यहाँ पर आपकी सिचुएशन को लेकर। मोस्ट प्रोबेबली ये आपकी पर्सनल लाइफ से रिलेटेड लग। आप बहुत पीस महसूस करोगे नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में, और आप अकेला भी रहना पसंद करोगे। अकेला अपने साथ काम कर रहे हो ताकि आप मंत्रा के जाप में रह सकें, जाप कर सकें, हाई वाइब्रेशन में रह सकें, अपने जो भी काम हैं जो आपने सोचे हुए हैं उनको कामों को निपटा सकें, चाहे वो क्लीनिंग है या आप कोई बुक रीड कर रहे हो, चाहे आप कुछ भी ऐसा इम्पॉर्टेंट अपना काम कर रहे हो, उसके लिए आपका दिल करेगा कि आप अकेले रहे हो, मुझे तो बस अपने काम पर फोकस करना है। तो कुछ इस तरह की एनर्जी है यहाँ पर।
अगर आप लो वाइब्रेशन में हो राइट now, या अगर आपको लगता है कि लो वाइब्रेशन में आप, आ, ये हेल्थ की वजह से भी हो सकता है, आप उसमें से निकलने वाले हो, तो आपको शायद पता नहीं कि क्यों हो रहा है और आप लो फील कर रहे हो और आप ज़्यादा काम नहीं कर पा रहे हो, तो आप आ, आप बेटर फील करोगे। ठीक है, ये उनके लिए है जो लो फील कर रहे हैं करंट, या फील कर सकते हैं अगले सेवेंटी टू आवर्स में। यहाँ पर आपको बहुत सारी आ, अपने बारे में जानकारी मिलेगी, इंफॉर्मेशन मिलेगी, आ, जैसे आ, आपकी जर्नी के बारे में, आपकी डेस्टिनी के बारे में, आपके लेसन्स के बारे में, इस तरह की काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आती हुई लग रही है। वो जो आउल अवेयरनेस का कार्ड था, आ, उससे मुझे लग रहा था कि काफ़ी सारी, मैंने आपको बोला भी है कि इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपकी तरफ आ रही है, तो वो इन्फॉर्मेशन भी कुछ सरप्राइजिंग होगी आपके लिए। अपने बारे में जानना, कुछ रिवील होना, राइट, वो थोड़ा सा आपके लिए सरप्राइजिंग होगा। आपने सोचा नहीं था कि ये इन्फॉर्मेशन ऐसे आपके सामने आएगी। I don't know वो कैसे आ रही है। आ, तो तो ये भी थोड़ा सा आपको आ, इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो आपके सामने आ रही है तो वो आपको लगेगा कि आ, कि, कि इस तरह से सामने आ रही है कि हो सकता है कि कोई डिफरेंट पर्सन ही आपके सामने लेके आ रहा है वो इन्फॉर्मेशन को, आ, जो आपको पता नहीं, आ, आपको थोड़ा सा शॉक लगे इस चीज़ में, या कोई नया ही पर्सन कोई आपको इन्फॉर्मेशन दे रहा है। I don't know, ये आप मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, मुझे शायद एक्सप्लेन नहीं करना आ रहा <laughs> इस आ, इस मैसेज को।
छोटी छोटी बहुत सारी गुड न्यूज़ भी हैं आपके लिए नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में। I don't know, ये किसी के लिए एक हो सकती, किसी के लिए दो, किसी के लिए काफ़ी सारी हो सकती हैं। I don't know, जो मैसेज है यहाँ पर वो दे रही हूँ मैं। क्लेम कीजिए, होप रखिए कि हाँ ये हो रहा है, तो डेफिनेटली कोई ना कोई तो मिल ही जाएगी गुड न्यूज़। तो नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में कुछ गुड न्यूज़ हैं जो आपकी तरफ आ रही हैं। एकदम से किसी की बहुत सारी चीज़ें जो छोटी छोटी विशेस थी वो पूरी हो सकती हैं। जैसे शायद मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ कि आ, किसी ने सोचा था कि ये मेरे मुझे ये ये चीज़ें चाहिए, तो आप अचानक से आपका शॉपिंग का ट्रिप बन गया और आप वो वो सारी चीज़ें ही ले आए उस दिन खरीद कर। तो इस तरह से you know छोटी छोटी विशेस जो हैं वो एक ही दिन में आपकी पूरी होगी। आ, ये एक एक एग्जाम्पल है। आपको किसी ऐसे नेगेटिव पर्सन का सामना करना पड़ सकता है। वो टॉक्सिसिटी का कार्ड भी आया था, तो इंटरनली भी एक्सटर्नली भी हो सकता है। कईयों के लिए इंटरनली होगा और किसी के लिए एक्सटर्नली होगा कि कोई और आपको पर्सन वर्क प्लेस पर, घर में, कहीं पर भी, फ्रेंड सर्कल में आप कहीं गए हो, वहाँ पे किसी नेगेटिव पर्सन का सामना करना पड़ सकता है आपको। कन्फ्रंट कन्फ्रंटेशन है यहाँ पर, पर आपको घबराना नहीं है, आप ये कर पाओगे, कन्फ्रंट कर पाओगे उस पर्सन के साथ। तो अगर आप you know बहुत स्वीट हो और बहुत ज़्यादा आप झगड़े से और आर्ग्यूमेंट से डरते हो और हमेशा अवॉइड करते हो, ऐसा नहीं है कि आप कमज़ोर हो, वो इसलिए कि सेंसिटिव लोग इस चीज़ से इस चीज़ में पढ़ना नहीं चाहते हैं, शोर उनको पसंद नहीं है तो वो पढ़ना नहीं चाहते। ऐसा नहीं है कि आप कमज़ोर हो, लेकिन यहाँ पे स्पिरिट गाइड्स आपके आपको ये काम करने के लिए बोल रहे हैं, कन्फ्रंट करना, राइट। तो ये आपका हो सकता है कि पास्ट में ये कर्मा रहा होगा कि आप कन्फ्रंट करने की बजाय, किसी को बता बोलने की बजाय कि आपने ये गलत किया है, आप कहते हो कि यार कौन लड़ेगा इसके साथ, भाग जाओ यहाँ से, <laughs> मुझे पीस चाहिए। तो आप शोर शराबे से, लड़ाई से, झगड़े से दूर भागते हो। लेकिन अब स्पिरिट गाइड्स आपके एक्चुअल में आपको इंसिस्ट करेंगे, एक्चुअल में आपको इनकरेज करेंगे और अचानक से आप में एक शेर जाग जाएगा। <laughs> तो आ, इतनी ज़्यादा हिम्मत आ जाएगी कि आप आ, वो नहीं करोगे, अब आप उसको फेस करोगे। तो ये किसी के साथ कन्फ्रंटेशन आपकी हो सकती है नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में, और आप बहुत बहादुरी से ये करने भी वाले हो। और ये कोई भी हो सकता है, you know neighbourhood में हो सकता है, कोई भी हो सकता है ये पर्सन जिसका आप सामना करोगे, कन्फ्रंट करोगे। यहाँ पर कुछ लोग जो बहुत ज़्यादा देर से हार का सामना कर रहा कर रहे थे, किसी तरह की हार, ये किसी भी तरह की हार हो सकती है कि शायद उनकी मैनिफेस्ट नहीं हो पा रही थी चीज़ें जो वो मैनिफेस्ट करना चाह रहे थे, बहुत सारी चीज़ें जो है उनके हिसाब से नहीं हो रही थी। तो वो अब देखेंगे कि एक नया साइकिल स्टार्ट हो रहा है और चीज़ें धीरे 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 उन उनके उनके हिसाब से होने लगी हैं। जैसा वो विश कर रहे थे, जैसा वो प्लान कर रहे थे, जैसा वो मैनिफेस्ट कर रहे थे, तो चीज़ें वैसी ही धीरे धीरे हो रही हैं और साथ में आपके प्लान के अकॉर्डिंग धीरे धीरे होनी शुरू हो गई हैं। आपको विजुअलाइज करना है जो भी आप जैसा चाहते हो। सपोज आप नया घर चाहते हो, राइट, तो अपने आप को विजुअलाइज कीजिए कि आप ऑलरेडी उस घर में घूम रहे हो, कौन सा पेंट कलर है, डिटेल्स पे जाइए, दस मिनट के लिए विजुअलाइजेशन कीजिए। आप देखोगे कि कितनी जल्दी आपकी विशेष जो है मैनिफेस्ट होना शुरू हो गई हैं। तो शायद आप में से कुछ लोग कर रहे हो, शायद इसलिए यहाँ पर गुड न्यूज़, विशेष का पूरी होना, ये सब यहाँ पे आपकी मैनिफेस्टेशन का हिस्सा है जो यहाँ पे मुझे मैसेजेस मिल रहे हैं। और I hope कि आपकी काफ़ी सारी विशेस भी पूरी हों और डेफिनेटली स्टार्ट हो जाएं नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में। बहुत सारी चीज़ों को लेकर आपका नज़रिया भी बदलने वाला है, परसेप्शन चेंज होने वाली है आपकी। कुछ तो ऐसा होगा जिससे आ, कुछ तो ऐसा होगा या कुछ नया साइकिल है या कुछ ऐसा पॉजिटिव चेंजेस हो रही हैं इंटरनली जो आप काम कर रहे हो, इनर वर्क कर रहे हो या स्पिरिचुअल प्रैक्टिसेस के साथ, आ, कि आप देखोगे कि आ, जो जैसे चीज़ें आप सोचा किया करते थे, सोचते थे या का, काम किया करते थे, उससे थोड़ी डिफरेंट हो रही हैं चीज़ें अब, उससे डिफरेंटली आप काम कर रहे हो, अब थोड़ा डिफरेंटली आप सोच रहे हो और डिफरेंटली आपने काम करना शुरू कर दिया। यानी कि आ, किसी तरह के आ, वेज ऑफ थिंकिंग और वेज ऑफ लिविंग जो है वो चेंज हो रहे हैं। चाहे वो इतना से ही हो जाए कि अब आ, पहले आप काम को सिर्फ काम की तरह समझते थे, आप थोड़ा पैशन की तरह उसको एंजॉय करके करते हो, चाहे इतनी सी बात हो, कुछ कुछ तो परसेप्शन में चेंज है यहाँ पर। इवन आपके भक्ति करने के तरीके में चेंज हो सकती है, राइट, तो वो हो सकती है। आपको यहाँ पे डिवाइन से भी काफ़ी सारे मैसेज मिलेंगे आने सेवेंटी टू आवर्स में। तो अगर डायरेक्ट आप मैसेजेस को रिसीव कर पाते हो तो आप डायरेक्टली डेफिनेटली यहाँ पर मैसेजेस को रिसीव करने वाले हो नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में। कुछ चीज़ें कैसे कर सकते हो आप या कैसे करनी चाहिए आपको, इस बारे में भी काफ़ी कुछ समझ में आएगा आपको। जैसे आप कोई एक नया काम करने वाले हो तो आप पहले हिचकिचा रहे थे, अब आप सोचोगे जब तो आपको समझ में आएगी कि आप इस तरह से कर सकते हो, तो आपको अच्छा लगेगा ये आ, जब आपको ये मैसेज मिलेगा कि इस तरह से आप कर सकते हो। I don't know, ये थोड़ा सा फन समय, फन टाइम रहेगा यहाँ पर आपका नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में। कुछ फन टाइम भी है यहाँ पर, हंस रहे हो वो आप, फन टाइम गुजार रहे हो फैमिली के साथ, कुछ वॉच कर रहे हो, पार्क में जा रहे हो, पिकनिक पर जा रहे हो, कुछ इस तरह के भी यहाँ पर फन टाइम है आपके लिए। कुछ किसी तरह की शॉपिंग भी है नेक्स्ट सेवेंटी टू आवर्स में कि कोई शॉपिंग कर रहे हो आप, खाने पीने के सामान, मुझे ज़्यादा ग्रॉसरी वर्ड सुना तो खाने पीने का सामान हो सकता है ज़्यादा, या कुछ भी और हो सकता है। यहाँ पे मेनली आपके यही मैसेज है कि आप बैलेंस में रहोगे। काफ़ी अच्छा आपका next seventy two hours balance में रहने वाला है। आप समय को, अपने काम को एंजॉय कर रहे हो और अपने आप के भीतर भी बहुत सारी पॉजिटिव चेंजेस को लेके आ रहे हो, परसेप्शंस आपकी चेंज हो रही हैं और धीरे धीरे आपकी जो सरेंडर की भावना से आपकी जो विशेज़ भी वो स्टार्ट हो जाएंगी पूरी होनी।
यहाँ पे मुझे मैसेज सुन रहा है कि आ, मैसेज मिल रहा है कि किसी तरह की ब्लॉकेजेस और स्टक एनर्जी भी थी अगर आ, वो भी धीरे धीरे रिमूव की जा रही है यहाँ पर। ये शायद वो आ, न्यू साइकिल का यहाँ पर जो स्टार्ट हो रहा है धीरे धीरे, तो आप उस ट्रांजिशन पे हो कि let go कर रहे हो, एक साइकिल को कंप्लीट कर रहे हो, क्लोज कर रहे हो उस चैप्टर को और नए साइकिल में एंटर कर रहे हो। तो इस तरह की कुछ चेंजेस आपको देखने मिलेंगी अपने इसलिए मैंने बोला उस नए साइकिल में कुछ अगर बड़ा भी नहीं चेंज आपको नज़र आ रहा, पर आपको ये देखे लगेगा कि आपने सोचने का, काम करने का नज़रिया, तरीके, ये सब थोड़े डिफरेंट, थोड़े चेंज हो रहे हैं और यही नए साइकिल की शुरुआत है आपकी। तो नए साइकिल में बहुत सारी कॉन्शियसनेस, अवेयरनेस है यहाँ पर कि अवेयरनेस के साथ काम करना, चीज़ों को अप्लाई करना, अपने लेसन्स को अप्लाई करना, अपने एक्सपीरियंस, पास्ट के एक्सपीरियंसेस को अप्लाई करना, तो वो आप रिपीट नहीं करोगे जो आप पास्ट में करते आए हो अपने पुराने साइकिल्स में। तो जो है बहुत ही बहुत अच्छी बात। यहाँ पे गाइडेंस देख लेते हैं आप लोगों के लिए, फाइनल गाइडेंस। यहाँ पर मुझे मैसेज मिल रहा है जो भी हो रहा है वो आपके अच्छे के लिए हो रहा है, इसलिए पार्टिसिपेट कीजिए, उससे भागिए मत। तो जो भी सिचुएशंस आती हैं, जो भी हो रहा है, ये एक्सटर्नल चेंजेस हैं या इंटरनल चेंजेस हैं, उनको आने दीजिए, फ्लो में रहिए। ये आप ही के बेहतरी के लिए, आपकी बेटरमेंट के लिए हो रहा है, इसलिए उसको सरेंडर करना है और आपको पार्टिसिपेट करना है, उसमें भागना नहीं है उससे, जो भी है। तो स्पिरिचुअल टीम आपके साथ है। अगर आप कहीं पे भी अकेला महसूस करें, स्पिरिचुअल टीम आपके साथ है, फुली सपोर्ट है आपको और आप प्रोटेक्टेड हो। तो यहाँ पर ये भी मैसेज है। आ, कुछ यहाँ पे चार्म्स देख लेते हैं हम लोग और एक कृष्णा मैसेज भी देखेंगे हम लोग एंड में। एंजल विंग है यहाँ पर, तो स्पिरिट गाइड्स तो हैं ही हैं साथ में। किसी तरह की सपोर्ट आपको वापस आ रही है। ये जो आ, मैंने यूनियन की बात की थी, ये हो सकती है कि आपका एक विंग जो था मिसिंग था, तो वो कोई और लेके आ रहा है आपका विंग वापस करने, आपको किसी तरह की सपोर्ट करने, ऑनर देने, आपको अप्रिशिएट करने, राइट, आपकी रिस्पेक्ट के लिए या आपकी बैलेंस करने एनर्जीज को। तो अगर आप हमेशा ही गिवर रहे हो तो कोई पर्सन आके आपको वो बैलेंस कर सकता है आपके स्केल्स को। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी यहाँ पर है। हार्ट चक्रा की एनर्जी, हार्ट में जो आपने दबाया हुआ था कुछ इस तरह के इमोशंस, वो रिलीज हो रहे हैं, तो एम्प्टी हो रहा है। हैवी इमोशंस, ना कि मैं गुड इमोशंस की बात नहीं कर रही हूँ यहाँ पर, कुछ पास्ट के इमोशन हो सकते हैं जिनको आपने रोका हुआ था, रुके हुए थे, क्योंकि यहाँ पे एंकर भी है इसके साथ, वो खाली कर रहे हो आप, बह रहे हैं, वो रिलीज हो रहा है, रिलीज हो रहे हैं, हील हो रहे हैं। हैवी पॉज था जो आपकी लाइफ में, उससे आप बाहर निकल रहे हो। किसी चीज़ की जो बिल्कुल ही you know किसी न्यू बिगनिंग का आप इंतज़ार कर रहे थे, यहाँ पर होप रखे हुए थे न्यू बिगनिंग या न्यू बिगनिंग का, न्यू साइकिल का, तो वो uh, यहाँ पर रेडी है आपके लिए, स्टार्ट है, जिसकी हम लोगों ने यहाँ पे न्यू साइकिल की बात भी की है। मूवमेंट है यहाँ पे जेलीफिश से, जेलीफिश से एक तो फ्लो, फ्लो में रहना, कोई भी फिश यानी कि फ्लो को बताती है कि फ्लो में रहना, जिधर को भी पानी जा रहा है उसमें फ्लो में बह जाइए, सरेंडर कर दीजिए। और साथ में ये जेलीफिश जो है आ, कुछ चेंजेस आपके चारों तरफ से आ सकती हैं, इस तरह की भी चेंजेस मुझे यहाँ पर लग रही हैं। फ्लेक्सिबल रहने के लिए बोला जा रहा है यहाँ पर, सरेंडर करने के लिए। स्क्वर्ल है यहाँ पर जो ट्री की तरफ जा रही है, ऊपर चढ़ रही है। हायर कॉन्शियसनेस की तरफ जा रहे हो और आप अपने फ्रूट्स फ्रूट्स आपकी तरफ आ रहे हैं। फ्रूट्स जो आपने आ, किसी भी तरह का बैलेंस या जिसके लिए ऑलरेडी काम किया है आपने, वो आपकी तरफ आ रहा है। यहाँ पे मैंने दो तीन और निकाले हैं। यहाँ पर है ये एरो, काफ़ी सारे मैसेजेस और इन्फॉर्मेशन हो सकती है आपकी तरफ आ रही है, कोई कम्युनिकेशन हो सकता है, फास्ट कम्युनिकेशन। यहाँ पर है यूनिकॉर्न की एनर्जी, कुछ मैजिकल थिंग्स हैं यहाँ पर, मैजिकल मैनिफेस्टेशन है, फ्रीडम है, हॉर्स से फास्ट फास्ट आगे की तरफ मूव करना, फ्रीडम, मिरेकल्स की एनर्जी, स्पिरिट गाइड्स की एनर्जी है यहाँ पर। ये लास्ट जो है ड्रैगन की एनर्जी, मुझे लगता है ये वही फायरी एनर्जी जो मैंने बोला कि कन्फ्रंटेशन है यहाँ पर कुछ चीज़ों के लिए, किसी के साथ आप कन्फ्रंट कर रहे हो।
यहाँ पे कृष्णा मैसेज देख लेते हैं, फाइनल मैसेज आपके लिए। डेफिनेटली अपनी स्ट्रेंथ को पुकारिए, कंपैशनेट और फेथ और विजडम के साथ आपको जुड़ना है। यहाँ पर भी दिखाया जा रहा है कि कोई आपकी तरफ आ रहा है कनेक्ट होने के लिए, आपकी हेल्प करने के लिए, सपोर्ट करने के लिए, चाहे वो स्पिरिचुअली हो चाहे वो फिजिकल वर्ल्ड में हो। आपने जॉय को ढूंढना है बस हर एक उसमें। अगर जो पर्सन आ रहा है, अगर आपके पास्ट में कुछ ऐसा रहा भी है, इस पर्सन के साथ कुछ अच्छे एक्सपीरियंस नहीं रहे हैं, तो भी आपने उनको let go करना है, माफ़ करना है, राइट। हम लोगों को ये वीकली रीडिंग में भी था और कल की रीडिंग में भी था। पेन को शेयर करना है यहाँ पर। कुछ लॉसेज हो सकते हैं, लॉसेज जो चीज़ें मैंने बोली गाइडेंस में आपके फ़ायदे के लिए हो रहा है जो भी हो रहा है, आ, लेकिन यहाँ पे शेयर करना, ठीक है, जिनके साथ भी आप शेयर कर सकते हो, जिनको भी अपना मानते हो आप, तो पेन कम होती है जब आप शेयर करते हो। तो सोशल इंटरेक्शन है यहाँ पर लोगों के साथ, आ, किसी के साथ भी, क्योंकि कम्युनिकेशन है यहाँ पर, तो एक एक लो एक पर्सन के साथ हो सकता है, काफ़ी लोगों के साथ आप कम्युनिकेट कर रहे हो, डिस्कस कर रहे हो, एक दूसरे के दुख सुख बांट रहे हो, यहाँ पर उस तरह की भी एनर्जी है जिससे आप अपने आप को हील कर सकें। यहाँ पर काफ़ी सारे मैसेजेस आ गए हैं। कृष्णा हमेशा आपके साथ हैं, ठीक है, उनको याद कीजिए, कनेक्ट कीजिए। यहाँ पर बहुत सारा पानी अपनी इंट्यूशन के साथ भी कनेक्ट करना, इंट्यूशन आपको बहुत अच्छे से गाइड करेगी। यहाँ पर मैसेज है कि कृष्णा भी आपके इंट्यूशन के थ्रू आपको मैसेजेस भेजेंगे, जहाँ पर भी आपको इंफॉर्मेशन की या मैसेजेस की या कोई डिसीजन लेने की ज़रूरत है। यहाँ पर अगेन एक्सेप्ट करना, हीलिंग है यहाँ पर, कनेक्शन है यहाँ पर, मस्कुलाइन और फेमिनाइन का कनेक्शन है यहाँ पर। एक और कार्ड मुझे ऐसे फ्लिप हुआ वो दिख रहा है, जो हम लोग फाइनल कार्ड लेंगे यहाँ पर कृष्णा का। <laughs> Negative people need drama like oxygen, stay positive, it will take their breath away. तो नेगेटिव लोगों से दूर रहिए, नेगेटिव लोगों से दूर रहिए। बट सपोज अगर एक ही पर्सन आपको बार बार नेगेटिव जोन में लेके जाता है या डिसरिस्पेक्टफुल है या अब्यूसिव है, कुछ भी है, राइट, तो आपको कन्फ्रंट करके उसको बताना है कि वो हम आप एंटरटेन नहीं करते हो इस तरह की एनर्जी को, ठीक है, और ये आप टॉलरेट नहीं करोगे। तो कन्फ्रंटेशन कई बार ठीक है, हम लोग पीस में रहना चाहते हैं, किसी भी तरह के डिस्प्यूट को, आर्ग्यूमेंट में नहीं फंसना चाहते हैं, अपनी पीस को वो नहीं करना चाहते, ख़राब नहीं करना चाहते हैं, लेकिन कई बार ऐसे लोगों को कन्फ्रंट करने की ज़रूरत पड़ जाती है क्योंकि वो हम लोगों को कमज़ोर समझते हैं। तो यहाँ पे जो मैंने बोला भी था आपको, किसी तरह की कन्फ्रंटेशन करना और बताना उनको अपनी पूरी स्ट्रेंथ के साथ कि आप इस तरह की नेगेटिविटी को जगह नहीं देते हो, ना ही अप्रिशिएट करते हो और ना ही आप पार्टिसिपेट करते हो इस तरह के ड्रामा में, ठीक है। तो ये थी आप लोगों के लिए reading. Thank you thank you thank you so much for watching. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। Thank you thank you thank you so much for watching and bye for now.